भगवान कहते हैं अंत काले ममे स्मरणम मुक्त कलेवरम, अंत समय में तुमको मेरा स्मरण आ गया तो तुम इस शरीर से मुक्त हो जाओगे। ये प्रयाति सुमद भावम याति नाथ संशय, इसमें संशय मत करो मेरी बात में। जब मैं जब मैं तुमको बता रहा हूं, भगवान ने कहा ना संशय, इसमें डाउटफुल मत होना, अरे ऐसा सच्ची होगा क्या? जरूर होगा, अवश्य होगा। और कभी तुम मेरे को, मेरा चित्त तुम्हारे मच्चित पुराना बुदंते परस्पर परंपर, आपका चित्त मेरे में लगा हुआ है, तो भगवान कहते हैं आप मेरे को प्राप्त करो। पुरुष प्रस्तो ही पुंक्ते प्रज्ञान गुणाम कारण गुण संग संसर जोनि जन्म। भगवान कहते हैं कि प्रकृति के नियमों के हिसाब से हमको अगला जन्म प्राप्त होता है। जैसे हवा चलती है, कोई गंदी जगह से हवा चली जाए, गंदगी पड़ी है, वहां से हवा निकले, आगे जब हवा जाती है तो वो गंदी हवा बदबू देती है। कहां पर रात की रानी या कुछ या मोगरा जैसे जो सुगंधित पुष्प लगे हों, एक पुष्प का बगीचा हो, बढ़िया सा बगीचा हो, उसमें काफी पुष्प लगे हो, तो वहां से हवा जाएगी, तो जब वहां से आगे हवा जाती है तो एकदम सुगंध आने लग जाती है। तो उसी तरह हम जैसे जैसे भाव में होंगे इस जीवन के अंदर, वैसा वैसा अगला जन्म मिल जाएगा। सतोगुण में होंगे तो जन्म मिलेगा, अच्छे घर में जन्म मिल जाएगा, अच्छा परिवार होगा, धन संपत्ति होगी, वैभव होगा। तमोगुण में आ जाएगा तो पशु योनि को प्राप्त हो जाएंगे। तो ये अलग अलग जो जन्म है अपने गुणों के हिसाब से हमको प्राप्त होंगे, परंतु हमारा मन कभी भगवान के में लग गया तो हमको बैकुंठ की प्राप्ति होगी।